अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं बना रही हूँ इडली सांभर। तो यहाँ पर सबसे पहला सांभर बनाने की तैयारी करते हैं। दो मैंने दो बेंच मैंने डाल दी थी तुअर की दाल के और इसको जो है ना पानी में अच्छे से धो के इसको सोक करने के लिए रखेंगे, ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट के लिए। तब तक मैंने यहाँ पर जो है ना अपना प्रेशर कुकर निकाल लिया था और देखा कि इसका हैंडल जो है ना एकदम से लूज़ हो चुका है, तो मैंने इसको फ़िट किया। और चलिए अभी दाल को जो है ना बॉईल करते हैं। हल्दी नमक डाल के जो है ना दाल को बॉईल करने के लिए रख देंगे। और वेजिटेबल्स ना मेरे पास सब कुछ है, जो कुछ भी मुझे इसमें ऐड करनी है वो सारी वेजिटेबल्स हैं मेरे पास। तो क्या क्या लेने वाली हूँ मैं, तो मैं आपको जो है ना प्रॉपर रेसिपी के साथ ये व्लॉग शेयर करने वाली हूँ, तो आप लोग गौर से देखिएगा। तो चले यहाँ पर दाल को जो है बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया और ये है इडली का आटा। ये मैंने ना रात में दाल चावल सोक करने के लिए रखा था और जो है ना एकदम अर्ली मॉर्निंग जो है ना मैंने ये दाल चावल दोनों भी पीस लिए थे और इसको है ना रोटी के डब्बे में निकाल दिया। और आटा जो है ना एकदम अच्छे से राइज़ हो चुका है, फूला फूला सा हो गया है। और यहाँ पर जो है ना मुझे ग्रीन चटनी बनानी है, कोपरे की, यानी कि कोकोनट चटनी बनानी है, तो उसको पीसना है, बाद में पीसूँगी। तब तक मैंने सोचा ना कि मैं एक साइड पे जो है ना वेजिटेबल्स सारी चॉप करके ले लूँ। तो वेजिटेबल्स में लिया है मैंने बैगन, सेगट की फली और दूधी, एंड साथ में मैंने लेना है गाजर, टमाटर, प्याज। बस यही सब भाजी लेनी है। अदरवाइज़ इसके अलावा अगर कुछ डालना है तो फिर आलू भी डाल सकते हैं, कद्दू भी डाल सकते हैं, बट इतनी सब्जियां मेरे ख्याल से जो है ना ठीक है, इससे भी जो है ना बहुत अच्छा सांभर बनेगा। तो बस मैंने यहाँ पर सारी सब्जियाँ साफ़ कर ली थी, चेक भी कर ली और एकदम बारीक बारीक चॉप करने के लिए भी मैंने ले ली हूँ। तो सारी सब्ज़ी चॉप करने के बाद मैं फ़ौरन जो है ना इन सब सब्जियों को पानी में डाल रही थी ताकि सब्ज़ी जो है काली ना पड़े। और बहुत फ़ाइन चॉप नहीं करना है, साइज़ मैंने सब्जियों की एकदम मीडियम रखी हुई है, क्योंकि इसे जो है ना मसाले में फ्राई करेंगे और आगे गलेंगे भी ये दाल के साथ। एक प्याज ले ली थी, एक टमाटर ले लिया था मैंने, इनको बहुत फाइन मैंने चॉप किया हुआ है। सब्जियां चॉप तो कर ली है मैंने और इसको जो है ना दो तीन पानी से वॉश भी कर लिया। और यहाँ पर जो है मैंने खोपरे की चटनी जो है पीस ली, इसमें नमक और नींबू डाल के रख देंगे। और यहाँ पर चाय बना लेते हैं अभी, मस्त स्पेशल चाय बनाऊंगी। और यहाँ पर कढ़ाई में सांभर बघार लेते हैं। तो तेल ले लिया था, उसमें प्याज डाल दी मैंने और हल्की सी फ्राई करनी है प्याज को, जैसे एक बस हल्का सा कलर चेंज हो जाए उतना। और यहाँ पर मैंने एवरेस्ट का सांभर मसाला लिया है, मेरे पास लाल मिर्ची पाउडर नहीं है तो मैं क्या करूँगी, उसके बजाय ना मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कांदा लहसुन का जो मसाला होता है ना अंबारी का, वो डालूँगी। इमली भी मैंने जो है ना पानी में सोक करने के लिए रख दी और प्याज में हमने टमाटर अब ऐड कर ली।
तो यहाँ पर सारी वेजिटेबल्स मैं इसमें ऐड कर लूँगी वन टाइम में ही। और सब्ज़ी मैंने बहुत अच्छे से वॉश की हुई थी और वॉश करनी भी चाहिए क्योंकि धूल मिट्टी डस्ट वगैरह बहुत होती है। तो सब्ज़ियाँ अक्सर जब भी ले तो अच्छे से वॉश ज़रूर से करें। इसमें सारे रूटीन के मसाले डाले मैंने, हल्दी, धनिया पाउडर और सांभर का एवरेस्ट मसाला डाला और मिर्ची पाउडर नहीं थी तो उसके बजाय मैंने डाला अंबारी का जो पाउडर होता है ना, कांदा लहसुन का, वो थोड़ा सा डाला। थोड़ा सा डाला बस और नमक भी डाला था, पानी डाल के इसको जो है ना ढक करके अच्छे से पकाएँगे क्योंकि भाजियों को जो है ना अच्छे से गलाना भी है। और यहाँ पर इमली का जो है ना मैंने पल्प तैयार किया हुआ है, ये देखिए, ये सांभर में जाने वाला इमली का पल्प। यहाँ पर मैंने इडली का बर्तन निकाल लिया है। इडली ना ज़्यादा बनने में नहीं आती है, कभी कभार बनने में आती है, तो मैं बर्तन जो है ना दोबारा से धो के फिर यूज़ करूँगी। और यहाँ पर दाल जो है ना मैं चेक कर लेती हूँ, तो दाल भी जो है ना बहुत अच्छे से बॉईल हो गई है। दो ही प्रेशर लिए मैंने क्योंकि ऑलरेडी दाल को जो है ना मैंने भिगाया था, इसलिए जल्दी बॉईल हो गई। तो इडली के लिए पानी भी मुझे चढ़ाना है। और यहाँ पर देखिए भाजी जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है, तो मैं इसमें ना दाल ऐड कर रही हूँ। अब इसमें पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि सांभर है ना ना पतला चाहिए और ना ही ज़्यादा थिक चाहिए, मीडियम होना चाहिए सांभर। और यहाँ पर जो है ना मैंने इमली का पल्प भी साथ में ऐड कर लिया। अब इसको जो है ना दो बॉईल लेंगे ढक करके। तो यहाँ पर इडली के लिए पानी मैंने रख दिया है ताकि जो पानी है अच्छे से बॉईल हो जाए। और यहाँ पर जो है ना आ, सारे सांचों में जो है ना मैं तेल जो है ना अप्लाई कर रही हूँ। और बस इडली का जो बैटर है वो इसमें डाल देंगे। इडली का बैटर जो है ना मैंने थिक ही रखा हुआ है। अगर पतला होता है ना तो फिर इडली जो है ना आ, सही से बनती नहीं है, निकालने के टाइम जो है ना वो टूट जाती है। तो आटा अगर इडली का थिक रहा ना, यानी घट-घट रहा ना, तो इडली जो है ना ईजीली निकल जाती है। लेकिन हाँ इतना है कि इसे गरम गरम में ना निकाले, थोड़ी देर जो है ना ठंडा होने के लिए रखे, एक दो मिनट, उसके बाद फिर इसे निकालें। दस बारह मिनट जो है ना इसको स्टीम देंगे इडली को। और यहाँ पर बैटर जो है मैंने मिक्स करके दोबारा से रख दिया। और यहाँ पर थोड़ा धनिया चॉप कर लिया सांभर के लिए। और उतने टाइम में चाय बन गई। चाय बोले तो कब से पक रही थी, वैसे भी इसके डैडी को जो है ना ज़्यादा देर पकी हुई चाय अच्छी लगती है और ऊपर से कड़क भी चाय उनको होना। तो यहाँ पर सांभर जो है ऑलमोस्ट पक गया था, मैंने इसमें धनिया डाल दिया और सांभर मेरा रेडी है। लेकिन फ्लेम ऑफ नहीं की मैंने, इसको लो फ्लेम पे पकने ही रखा है मैंने। और यहाँ पर इडली हो चुकी थी। तो चलिए यहाँ पर देखिए एकदम स्पॉन्जी इडली बनी हुई है, एकदम इजीली निकल रही है, ये देख सकते हो आप। किसी दिन इडली कैसे बनाती हूँ मैं उसकी रेसिपी प्रॉपर शेयर करूँगी, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं था तो फिर मैंने नहीं शेयर कर पाई। और ये था हमारा आज का नाश्ता, इडली सांभर एंड ग्रीन चटनी। और बहुत बहुत मज़े का बना था इडली सांभर, बहुत टेस्टी लग रहा था। तो हमारा ये खाना भी था, नाश्ता भी था और एक्स्ट्रा इडली भी मैंने बना ली है ताकि भूख लगी तो और खा लेंगे सांभर गर्म करके।
आज फ्राइडे है और है ना, आज मैंने नाश्ता भी जल्दी बना लिया, बच्चों लोग को भी जल्दी फ्रेश करवा दिया था। और अभी खाना मैंने सोचा था मैं बनाऊंगी, लेकिन क्या है ना कि सांभर भी है और इडली का बैटर भी रखा हुआ है। अगर भूख लगती है तो क्या, तो फिर गरम गरम इडली बनाने को हो जाएंगी। वैसे एक्स्ट्रा इडली भी मैंने कुछ बना के रखी है थोड़ी बहुत, लेकिन ठंडी हो जाएंगी ना तो फिर इसके डैडी वो सब नहीं खाएंगे, तो ठंडी इडली मैं ही खा लूँगी। <laughs> और हेल्पर आ गई थी झाड़ू पोछा करके, अब ये जा रही है। और अभी जो है ना मैं नमाज़ पढ़ लूँगी अपनी जुम्मा की, जोहर की नमाज़। लेकिन उससे पहला जो है ना मैं अपना पहले ये ग्रीन टी पी लूँ। सुबह में पी नहीं ना तो एक जैसी तलब हो गई थी मेरे को, तो बस मैंने पहला ग्रीन टी पी, मेरे बच्चे को फ्रेश करवा दिया। जोहान को तो दो बार कर दिया मैंने, सुबह में किया और अब भी किया, क्योंकि वो उन्हें क्या किया उसने बालकनी में जाके मट्टी से खेल रहा था, प्लांट की मट्टी लेके खेल रहा था, तो मैंने उसको दोबारा से फ्रेश किया और मैं भी फ्रेश हो गई। और अभी जो है ना मैं थोड़ा सा सेट कर रही थी बच्चों का कबर्ड और इसके डैडी का जो हेयर ड्रायर ये सब है ना, तो ये क्या करते जल्दी जल्दी में हेयर ड्रायर लेते और ये ऐसे ही छोड़ देते, मतलब कैसा भी लपेट के। <laughs> और मेरा काम होता है कि रोज़ उसको मैं ठीक करूँ। एक बेचैनी सी होती है ना कभी कोई काम अगर ठीक नहीं दिखा तो, तो बस फिर मेरे को ऐसी उलझन हो जाती है, कुछ काम अगड़म बगड़म दिखा तो। <laughs> तो बस वो सब कुछ ठीक किया। और मेरा बेटा मुझे बहुत परेशान कर रहा था बीच बीच में आके। अच्छा, तो अब ये जो टाइम था ये था शाम का, मगरिब का टाइम था, मगरिब की अज़ान होने ही वाली थी। तो मैंने सोचा अब रात की खाने की तैयारी करते हैं, क्योंकि हमने दोपहर में भी सांभर ही खाया, मतलब इडली सांभर, तो कुछ बनाया नहीं था। तो अब रात के लिए बनाना होगा, सादा सिंपल सा बनाएंगे रात के लिए। तो मैंने यहाँ पर जो है ना अक्खी मसूर निकाल ली है, इसको पानी में भीगने के लिए रख रही हूँ, तब तक मैं मगरिब की नमाज़ पढ़ लेती हूँ। तो यहाँ पर हरी मिर्ची मैंने मंगवाई थी कल, लेकिन इसके जो पीछे की डंडियाँ होती है वो नहीं निकाली थी, तो मैंने अभी वही हरी मिर्ची साफ़ करके एक सेफ़ कंटेनर में रख दिया उसको, और सारी वेजिटेबल्स भी चॉप कर ली। अब मैं जो बना रही हूँ ना, इसको वेज पुलाव तो नहीं बोलेंगे, हाँ, लेकिन इसको खिचड़ी बोलेंगे, नमकीन चावल भी बोल सकते हैं, या फिर आप जो चाहे वो नाम दे दो। <laughs> लेकिन मैं इसको बोलूँगी खिचड़ी। एक नॉर्मल खिचड़ी होती है ना, अब मेरे पास था शिमला मिर्ची बस, और वेजिटेबल्स में कुछ भी नहीं था। मैंने सिर्फ अक्खी मसूर ले ली थी, आलू वगैरह कुछ काट लिए थे, बस उसी से जो है ना मैं खिचड़ी बनाने वाली हूँ। और कैसे बनाने जा रही हूँ आप लोग ज़रूर से देखिएगा। लेकिन ये खिचड़ी मैंने खा ली हूँ, उसके बाद मैं जो है ना ये आ, वीडियो पे वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो इसका टेस्ट मुझे पता है कैसी बनी थी, बहुत मज़े की बनी थी।
प्याज ले ली थी, अदरक लहसुन डाल दिया, शिमला मिर्ची डाल दी, टमाटर डाल दिए और ये है बादशाह का बिरयानी पुलाव मसाला। इतना गज़ब का, इतना टेस्टी मसाला है ना गाइस ये। आप लोग एक पैकेट ला के ज़रूर से रखिएगा इस ब्रांड का। अच्छा आलू के जो है ना मैंने कवर नहीं निकाले थे, इसको मैंने कवर के साथ यानी कि वही छिलके के साथ मैंने आलू रखे, बहुत अच्छे लगते हैं। और आप चावल देखिए मैं किससे ले रही हूँ, मेरा ये छोटू सा है नाप, इससे ना मतलब बरकत वाला है, दो ली मैंने, बहुत सारे बन जाएंगे इसमें। दो छोटे से गिलास भर के चावल ली मैंने और इसमें एक मैगी मसाला भी ऐड किया, जो मैजिक मसाला होता है ना वो डाला मैंने। और बस मसाला भुनने के बाद इसमें मैं अभी चावल डाल दूँगी पानी के साथ, ये देखिए। और इसको मिक्स करेंगे और बस पानी सूख सूखता नहीं है जब तक इसे दम नहीं देना है। और जैसे पानी सूख जाएगा वैसे मैं इसमें दम दे दूँगी, यानी कि ढक करके लो फ्लेम पे पकाऊंगी चावल को। नमक भी डाल दिया था और धनिया भी डाल दिया है मैंने, ये देखिए। अब बस इसका जो है ना पानी सूखने का वेट होगा। तब तक मैंने सोचा कि मैं ना मेरा स्लैब साफ़ कर लूँ, बर्तन जो है थोड़े बहुत वो वॉश करके ले लूँ। इडली का जो बैटर बनाया था वो पूरा ख़त्म हो गया, तो वही मैं भी जो रोटी का डब्बा वगैरह जो कुछ भी था वो मैंने वॉश कर लिया। चाय के बर्तन भी थे वो भी वॉश कर लिए। और अभी जो है ना चावल एक साइड पे दम हो रहे हैं, तो मैं पापड़ जो है ना सेक लूँगी। और इसके साथ ना हम चावल के साथ ये खाने वाले ये कोकोनट चटनी जो मैंने सुबह में बनाई थी ना, बहुत अच्छी लगेंगी खिचड़ी के साथ। तो बस यही था हमारा आज का सादा सिंपल सा खाना। और खिचड़ी बहुत यम्मी लग रही थी यार, ऐसे चावलों की खिचड़ी बहुत अच्छी लगती है और छोटे छोटे चावल से बनी होती तो और मज़ा आता है खाने को। सी you soon next vlog. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।